हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए वार के पर दोनों वार नए वार नमर चोपन में घुड़को कलोनी प्रट जो हमारी सब्केशन को बन रही है लोगों ने दिन्यवाद गयापित किया है कुछ जगें सभाई के इसुष से उनको सुचारू करने के आदेशिक ले गए हैं देंगे नारियां जो हैं साफ नहीं हो रही बाती लोगों ने का भी काम के परती जो हमारे पार्शद हैं और बड़ीया काम कर रहे हैं मैं बताना चाहूंगा करीब पिछले छह में इनों से अचार सहीता चुनाओं के मद्धे नर्जे चलते रहते वे करमचारी जो हैं अपडाउन हुए हैं कभी परसेशन में मागने लिए कभी छोड़ दिये उसमेशे से डिस्टर्मेंस रही है परंतु और अब ये गर्मी की सरकार कादेश है इकरमचारी सुबह सुबह काम करेंगे पहले शाम के टैम सारामला एक वार्ड में जाता था रफ्ते में पूर्न तस्पाई हो जाती है वो चीज रुकी हुई है तीस जून के बाद सारी ववस्ता सुचारू हो जाएगी और लगबग दोनों ही वार्डों म और जहां जहां जा रहे हैं उन लोगों को यही का जा रहा है कि पेड़ लगाएं ज्यादा है क्योंकि पेड़ दो है आज हमारी जिरुवत बन चुका है आने वाले पांदस साल में मैं आपको आपके माद्यम से सभी नागरी को कहना चाहूंगा जिस प्रकार गर्मी बढ़ हो जाएंगे कोई टंप्रेचर हमानगड है जो कभी 40 था रहता था हम सोचते नहीं दें कभी 50 होगा जाओ पचास होगा तो क्या हो जाएगा आज वह पचास हो चुका है रही अलात्य आज आज वाड नंबर चोपन के अंदर हमारे हमानगड के दबंग विदायक श्री गिन नंबर चोपन में आए नगर पिष्द आपके दौरण डोटू डोर जाके नगर पिष्द का पूरा करमचारी जय नहीं नहीं एक्सन सारे दिखारी साथ मैं चोटी मोटी समस्याओं का निस्तारण किया गया मोके पर ही और जो समस्या मोके पर हल निए कि उसको कोपी में लि वार्ड में रूबरू होकर के डोर टू डोर गली-गली जाकर के लोगों से मुखापित हुए हैं और इन्होंने हर आदमी की समस्या को जाना है वार्ड में कोई कमी नी रखी जो काम के लिए अब रही बात पेड़ पोते लगाने की तो अब अगली बार हम पेड़ पोते भी लगाएंगे तो आपकी घड़ी वार्ड में बिल्कुल काम होकी है रेडी